ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। दोस्तों, आप सभी का आपके अपने चैनल में एक बार फिर से आपका बहुत स्वागत है और आपका बहुत आभार है। आप जो प्यार और सपोर्ट आपके चैनल को प्रदान कर रहे हैं, आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। आइए इस वीडियो में हम जानते हैं भाग्यशाली लोगों की कुछ पहचान है। कई बार आप अपने भाग्य को बहुत कोसते हैं, आप ऐसा सोचते हैं कि हमारे भाग्य में कुछ भी चीज़ें अच्छी नहीं हैं, हम बहुत मेहनत करते हैं लेकिन मेहनत के मुताबिक सफलताएं नहीं मिलती हैं। कई बार तो ऐसा भी होता है कि हम बहुत करीब सफलता के आने के बाद भी हमें सफलता नहीं मिलती है। दूसरी बात, कई बार हमारे दाम्पत्य जीवन में तकलीफ़ें होती है, हम बहुत अच्छे हैं, सरल हैं, लेकिन फिर भी हमारे साथ बहुत सी चीज़ें नेगेटिव वे में जाती है। तब हमारे मन में ये प्रश्न उठता है कि हम वाकई में भाग्यशाली हैं या नहीं हैं, और अगर नहीं है भाग्यशाली तो क्या उपाय कोई करें कि जिससे हम इस सभी प्रकार की तकलीफ़ों से बाहर आ जाएं। तो वो उपाय भी मैं बताऊंगा जिससे कि आप इन तकलीफ़ों से बाहर आ जाएं और भाग्यशाली लोगों की पहचान भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले एक छोटा सा निवेदन मैं आपसे करना चाहता हूं कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल से आप नहीं जुड़े हैं, प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल से जुड़ें, कमेंट्स में भोलेनाथ का एक नाम लिखें और अगर आपको ये वीडियो कहीं भी कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। स्क्रीन के ऊपर नंबर मेरे चल ही रहे हैं, अगर अपनी कुंडली का एनालिसिस आप हमसे करवाना चाहते हैं तो व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं। सबसे पहली बात है कि भाग्यशाली व्यक्ति के मन में हमेशा दया होगी। अगर आपको किसी को देखकर दया आती है तो बेशक आप भाग्यशाली हैं, क्योंकि ज़्यादातर लोगों के साथ ये नहीं होता है। ये बिल्कुल आप ये बात दिमाग में आ रही होगी कि ये तो मानव का नेचर है, ह्यूमन नेचर है, लेकिन ऐसे गलत फहमी है। ह्यूमन नेचर ज़रूर है, लेकिन उसके बाद भी लोगों को किसी की परेशानी या तकलीफ़ में दया नहीं आती है। तो अगर आपके मन में दया, किसी को तकलीफ़ में देखकर, पीड़ा को में देखकर आपको दया आती है, तो ये सबसे पहला संकेत है कि आप वाकई में भाग्यशाली हैं, क्योंकि जिसके मन में दया होगी वही व्यक्ति भाग्यशाली होता है। दूसरा, वो लोग जो लोग हमेशा जाने अनजाने में या किसी का भी बुरा अहित नहीं चाहते, ये भाव हमारे मन के अंदर होता है, इसके लिए कोई बाहरी तौर पर हमें देखने की आवश्यकता नहीं है। तो वो जाने अनजाने में कभी किसी का अहित नहीं चाहता है, वो व्यक्ति बहुत भाग्यशाली है। ये दो मोटे तौर पर पहचान है, संकेत है एक भाग्यशाली व्यक्ति की। लेकिन इसमें कुछ बातें भी हैं कि कई बार इसका लोग मिसयूज़ भी करते हैं, अपने भाग्यशाली होने का, इन सब चीज़ों का पॉजिटिव होने का लोग मिसयूज़ भी करते हैं। लेकिन जो भी इसका मिसयूज़ करते हैं उन्हें इस चीज़ की पीड़ा भुगतना पड़ती है, क्योंकि सरल और सहज व्यक्ति या अच्छे व्यक्ति के साथ उसके अच्छाई का अगर फ़ायदा कोई उठाता है तो उसको बिल्कुल प्राकृतिक न्याय के साथ वो चीज़ें भुगतना पड़ती है। वर्तमान में आपको ऐसा लग रहा होगा कि इनको तो कुछ हुआ ही नहीं, लेकिन आने वाले समय में उनके साथ कई सारी तकलीफ़ें वो देखने को उनको मिल सकती हैं। अब मान लीजिए भाग्यशाली हम नहीं हैं, संकेत हमें नहीं मिल पा रहे हैं, तो हम क्या करें? सबसे पहला है गुरु मंत्र का जप। कोई नहीं गुरु मंत्र है तो ओम नमः शिवाय का जप करें। गुरु मंत्र में वो शक्ति होती है कि आपके जितनी सारी परेशानियां उनको ख़त्म कर सकती। हर राशि के जातक, हर व्यक्ति ये कर सकता है। तो अपना गुरु मंत्र ओम नमः शिवाय का जाप आप करें। ओम नमः शिवाय।